असलाम अलेकुम वेलकम तो हाइटेक शॉप आज हम बिजनेस लेप टॉप डेल लेटिटूट फिफ्टी फॉर हंडर्ड फॉर्टीन इंच कोर आइफ फाइफ एट्री सिफ्टी फाइफ यू एड जेनरेशन का फुल रिव्यू करेंगे डेल लेटिटूट फिफ्टी फॉर हंडर्ड एलेडी बेक लाइट की बोर्ड के साथ आता है यू केन वर्क एजिली अट नाइट अन दिस की बोर्ड लेटिटूट फिफ्टी फॉर हंडर्ड लेट आप की साइज की बात करें तो ये फॉर्टीन इंच में आता है इसकी बोड़ी जो है ये प्लास्टिक की है इसका वेट जो है ये 1.48 केजी है रोटेशन अगर इस लिप्टाप का देखे तो 180 डिग्री है इस लिप्टाप की डिस्प्ले देखे तो ये 14 इंच FHD 1080p एंटी ग्लेर WLED नन टच अप टू 220 नेट्स डिस्प्लेई इसकी अगर उनलाइन यूजिज देखे तो काफी बेहतरीन लिप्टाप है इस लिप्टाप की बात करें तो ये चाजिंग पोर्ट है 65W का Type-C 3.1 Gen 2, USB 3.1 Gen 1, vent panel, right side पर, first one जो है ये सिक्यूरिटी लाग है Ethernet पोर्ट, HDMI 1.4, USB 3.1 Gen 1, USB 3.1 Gen 1, Universal Audio J की पोर्ट है उपर अगर आप देखें तो Micro HD कार्ट पोर्ट प्लस Micro SIM कार्ट पोर्ट की बोर्ट के राइट साइड पर देखें तो ये पाउर बटन है 720 HD केमरा विद फेस लॉक यू केन लॉक अनलॉक केमरा ये पाउर बटन मैंने प्रेस कर दिया डेल लेटिट्यूट 5400 का बूट टाइम टेस्ट करते हैं डेल जयरतर बूट में तोड़ा सा टाइम लेते हैं बनिस्बत HP तिंक पेड इस लिप्टाप में विंडोस 11 है विंडोस 11 विंडोस 10 से तोड़ा ज्यादा टाइम लेता है यह अगर आप देखें तो इस लिप्टाप में राउंड अबौट 22-25 सेकंड लिये हैं डेल लेटिट्यूट 5400 को राइफ एट जेनरेशन के साथ अगर देखें तो 65 वाट का चार्जर आता है डेल लेटिट्यूट 5400 में प्रोसेसर देखें तो को राइफ 58365 यू प्रोसेसर है 4-Core CPU, 8-Logical प्रोसेसर, 6 MB केश स्पीड, इस लिप्टाप की बेस स्पीड 1.9 GHz, टर्पो अब्टू 4.1 GHz इस लिप्टाप में मेमुरी देखें रेम देखें तो 8 GB की सिंगल रेम लगी हुई है 2400 मेगा हर्स की प्लस एक एम्टी स्लोट है, अगर आप चाहें तो 16-16 लगा कर अब 232 GB तक रेम अफडेट कर सकते हैं SSD इस लिप्टाप में देखें तो 256 GB की M2 की SSD लगी हुई है Wi-Fi देखें तो Intel Wireless AC 9560, 160 MHz की Wi-Fi चिप लगी हुई है प्लस Intel UHD Graphics 620 Graphics है, Intel की अपनी इस लिप्टाप की डिस्प्लेइ देखें तो 14 इंच FHD, एंटिक लेयर WLED, नन टच अप्टू 220 नेट्स डिस्प्लेइ विद 1080p रिजिलूशन इस लिप्टाप की बैठरी रिपोर्ट मैंने बनाई है, यह देखें तो डेल लेटिच्टूट 5400 डेजाइन केपेसिटी अगर इस लिप्टाप की देखें तो यह 42,000 MWH है, फुल चार्ज केपेसिटी जो रह गई है वो 34,257 MWH है, इस लिप्टाप की बैटरी टाइमिंग राउंड अबाउट 4 हाउस तो 5 हाउस तो 5 हाउस जो चार्शक्रूदान सबुदान सबसीजयना चार्शक्राशक्राशक्राशख्ट डेल बाई है, वो 200 बाई राउस तो 6 हाउस जो 數emia तो जो 30 बाई के जोagon, Squid Hand, Izsky बhou्टाट 4 हाउ टाउस झाल झाल डेल लेटिट्यूट फिफ्टी फॉर हंडर्ड आई फाइफ एटी त्री सिस्टी फाइफ यू एड जेनरेशन का बेक कावर में ओपन करके आपको दिखाता हूँ के इसमें आप क्या क्या अपग्रेड कर सकते हैं और क्या क्या इसमें अल्रेडी लगा हुआ है झाल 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 सिप्यू चिप सिप्यू फैन एट जीवी डीडियर फॉर रेम प्लस यह इसके साथ एमटी स्लोट है अगर आप चाहें तो 1616 लगा कर अब 232 जीवी तक रेम अफग्रेड कर सकते हैं यह देखें तो यह एमटी स्लोट है एच डीडी के लिए यहां पर आप एच डीडी लगा सकते हैं यह कनेक्टेड की जगह है यह वाइफाइ चिप है यह 42000 MWH की बैटरी है नीचे अगर देखें तो ड्यूल स्पीकर राइट साइड पर और लेफ्ट साइड पर